दो अंकों की एक संख्या तथा अंक पलटने से प्राप्त संख्या का अंतर 27 है। संख्या के अंकों का अंतर क्या है? आपसे संख्या के अंकों का अंतर पूछा है, जबकि संख्या का अंतर वहां से दिया हुआ है दोनों का, जो खुद है और अंकों के पलटने से बनेगी। इसको एक सेकंड में कैसे करते हैं ये आज हम देखेंगे। मैं अमित स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel maths aware पे। देखते हैं इसको कैसे हम करते हैं। जब भी आपको संख्या और अंक पलटने से जो बनती हुई संख्या है अगर उसका अंतर आपको देता है और अंकों का अंतर पूछता है तो हमेशा उस अंतर को जो संख्याओं का अंतर दिया है उसे आप 9 से भाग कर दीजिए तो आपको अंकों का अंतर प्राप्त हो जाएगा। इसको क्यों ऐसा होता है, इसको ऐसा हम क्यों करते हैं? देखिए, जब भी आपके पास एक संख्या है तो वो होती है टेन एक्स प्लस वाई और पलटने से बनती है टेन वाई प्लस एक्स। इन दोनों का उसने अंतर कहा है तो माइनस माइनस टेन एक्स में से एक्स जाएगा तो बचेगा nine x, minus ten y plus y हो जाएगा minus nine y, nine into x minus y बराबर उसने दिया है सत्ताईस के, और ये है वो उन अंकों का अंतर, x और y का अंतर। तो नौ तीन सत्ताईस, नौ से डिवाइड किया तो आंसर आ गया। लेकिन इतना सब कुछ आपको नहीं करना है, ये सिर्फ समझाने के लिए था। आपको तो हमेशा सिर्फ नौ से डिवाइड करना है उन संख्याओं के अंतर को, और आपको आपका आंसर मिल जाएगा अंकों का जो अंतर होगा, जो कि यहाँ तीन है। दो अंकों की एक संख्या तथा अंक पलटने से प्राप्त संख्या का योग पचपन है। अब आपको योग दिया, वो संख्या और अंक पलटने से जो बनी संख्या, उन दोनों का जो योग बना उन संख्याओं का वो पचपन है। तो आपसे पूछा है कि अंकों का योग क्या है। जब आपसे अंकों का योग पूछता है, अंतर में मैंने बताया था नौ से भाग करना है, और जब योग की बात आती है, अगर योग चाहिए तो ग्यारह से आपको भाग करना पड़ेगा। तो ग्यारह से भाग करेंगे तो पाँच, तो उन दोनों अंकों का जो योग है वो पाँच है। जैसे अगर हम माने इसको कि बत्तीस संख्या है, अंक पलटने से जो संख्या बनेगी वो होगा पच आपका तेईस, तो पाँच पाँच दोनों का योग हो गया पचपन। तो अब आप ये देखिए, ये जो संख्या है या फिर ये जोन सी भी है, इनमें से जो भी दोनों हम कंसिडर कर सकते हैं, ये ध्यान रखना है। तो इनका योग आपसे पूछा है अंकों का, तीन और दो पाँच, तो पाँच ही हमारा निकल के आया है। इस तरीके से करते हैं इन क्वेश्चंस को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सी संख्या है जिसमें साढ़े सत्ताईस परसेंट की कमी कर देने पर सतासी प्राप्त होता है। साढ़े सत्ताईस परसेंट की कमी कर देने का मतलब होता है कि जो हमारी संख्या थी पूरी सौ परसेंट होती है, उसमें से हमने साढ़े सत्ताईस की कमी कर दी है, इसका मतलब हमारे पास जो बची वो बहत्तर पॉइंट पाँच परसेंट बची।
तो किसका बहत्तर पॉइंट पाँच परसेंट सतासी होता है, ये आपका क्वेश्चन अब बन गया। तो ऐसे क्वेश्चंस में जो आपको दिया है कि वो कितने के बराबर है, उसमें हमेशा सौ की गुणा करनी है और जितना वो संख्या बची है, जैसे साढ़े बहत्तर परसेंट बची है, तो उससे उसको भाग कर देंगे। तो साढ़े बहत्तर से हम इसे भाग करेंगे तो जो सोल्व करके आएगा 120 आएगा। तो 120 वो संख्या थी जिसमें मैंने साढ़े सत्ताईस परसेंट की कमी की थी और मुझे सतासी प्राप्त हुआ था। आज की ये वीडियो आप लोगों को कैसे लगी और कैसी लगी आज की ट्रिक्स, मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ कर लीजिए ऐसी बढ़िया वीडियो पाने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू ट्रिक्स एंड क्वेश्चंस के साथ। Thank you.